देखो यहाँ डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन के लिए हम लोग देखते क्या है कि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट की स्लिपिंग किस डायरेक्शन में है, ठीक है। तो साइकिल जब यहाँ पर रेस्ट में है और जैसे ही हम लोग यहाँ से पैडल को स्टार्ट करेंगे तो ये पैडल का जो टॉर्क होगा वो इस पॉइंट को बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करने का कोशिश करेगा। सपोज that कि अगर ये फ्रिक्शनलेस सरफेस पे होता तो ये wheel जो है वो अपने जगह पर क्या करता, प्योर रोटेशन करता रहता, यानी कि इस पॉइंट की टेंडेंसी है ये बैकवर्ड जाने का, तो फ्रिक्शन इसको अपोज करने के लिए फॉरवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। लेकिन अगर ये फ्रंट wheel के लिए जब हम लोग बात करेंगे तो फ्रंट wheel पर तो कोई टॉर्क लग नहीं रहा है, तो इसमें आगे की तरफ मोशन होने से फ्रंट wheel का जो मोशन होगा वो आगे की तरफ होगा, यानी पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट की टेंडेंसी अगर देखें तो ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा रही है, इसलिए इस पे जो फ्रिक्शन लगेगा वो बैकवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। तो इस तरीके से हम लोग दोनों wheel पर डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन कैलकुलेट कर सकते हैं। Thank you.